आज हम लोग एक बहुत ही चर्चित मुद्दे के बारे में बात करने वाले हैं जो की टिक टॉक और यूट्यूब आप सभी लोग जानते हूं कि पिछले कई दिनों से जैसा की चान रहा है तो कहीं न कहीं ये शोशल साइट्स पर यूट्यूब और टिक टॉक का जो यूद्ध टाइप का इक छिड़ा हुआ है एक हाई प्रियाट हो बिल्कुल इसके पीछे की रियालिटी क्या है इसको क्रुष्टिकली उग्जामेइन ऐसे बीया जाए या राकियों की तरह है जिसा सब है एक यूट्यूब और एक गुड बन गया है टिक टॉक तो इसमें सही और डलत क्या है और इसके पीछे क्या factors है किन और इसे क्या consequences दो सब्सक्राइब और इससे भी जादा जरूरी है sociology student होने के नाते कि हम इस चर्चित मुद्धे को एक sociologically एक unbiased तरीके से एक neutral तरीके से अलग अलग perspective से हम इसको analyze करने की कोशिश करें और समझने की कोशिश करें कि ये पूरा विबाद है क्या और हम इन दोनों चीदों को किस किस तरीकों से आज सकते हैं जो कि बाकी सारे लोगों ने रखता है कि शयद नहीं करी तो सबसे पहले तो यह जानना चाहेंगी जैसे आदत भाई ने बताया कि बाकी लोगों ने इस चीज़ें नहीं कर लाई या तो उन्होंने भी उस रोस्ट वाले यहीं में रोस्ट कर दिया एकामिती और उस बारे में कोई नया परस्पेक्टिव नहीं आए तो पहले ने एक परस्पेक्टिव नहीं आए और मैं चाहूँगा कि आदित भाई आप हमारे दर्शों को बताईए कि यह पुरा मुद्ध है क्या यह विवादा की बहुत बेसिक तरीके मैं बताना चाहता हूं इस म रोस्टिंग शब्द से स्टार्ड होती है रोस्टिंग एक ऐसी कला है जिसमें आप अगले के ऊपर कुछ जोक्स बनाते हो उसकी कुछ चीजों को लेकर और वह एग्री रहता है उस सर्टेन फ्रेमवर्क में कि हाँ अब आप मेरे उपर जोक बना रहे हो I am comfortable with that मतलब उसकी उसकी सहमती रहती है और वह भी आप बना सकता है पलटके इस पर एक यह रहता है कि हाँ इसको एक फ्रेंडी तरीक से लही है एक western culture रोस्टिंग वाली जो चीज है लेकिन होता क्या है कि जब रोस्टिंग वाली जो चीज चलती है यह वेस्ट से चलके जब इंडिया में चल है यह रिम बाद करते हैं तो आप देखते हैं हमें सब चीज़ एकूर रहे हम इसको दो भी रहे है हम रोस्टिंग वाली जो चीज चली आती तो ऑपना सा नया ाया मैस्टिंग ने लेले लेटी है कई बार उधर से ऐसी चीज चलियाती है कि वो चीजें रोस्टिंग वाली चीज से चलिके परस्नल लेडर पर आ जाती है हुआ है कि कुछ यूट्यूबर्स ने काफी समय से टिक टॉक के कुछ कुछ क्रिंजी वीडियो क्रिंजी का यहां पर जो लिटरल मीनिंग होता है हाँ यह बहुत एक जबरी बात है क्रिंजी का सही मतलब समझना है कि आप जहेब जाने वाली सिटी कुछ आपवर्ड सिचुईशन या फिर पुछ ऐसा है कि आप उस सिचुईशन में बहुत जहेब जहेब शब्द का उन यहां पर बिढूग करते हैं तो उस जहेब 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 जबनेाद के से दिक-ठ्स तरीके की चीज़े चलती-चली आरहे होती है उसके बाद एकी टॉकर आते हैं वह अपनी रियक्टिव दियो बनाते हैं उसको उनकी रोस्टिंग वीडियो पे एक र्यक्तिव वीडियो बनाते हूं चुकि पहले इस चीज़े बहुत नॉर्मन तरीके से चल रही है, यहां तक की चीज़े नहीं आ रही है मैं बहुत सिंप्लस्ट से उसका बिल्कुल कॉंप्लेक्स फॉर्म में चीज़े ले गई उसको में ट्रेस कर रहा हूं बहुता रियक्शन देते हैं कि हाह ऐसा नहीं होता है, यहां रही हम लोग की आपकी तरह हेट्रेड नहीं पहला है इसको आप रहे हैं यहां वोह तो हम लोग की पास भी टैलेंट है और जो चीज रोस्ट में जो एक जो सबसे बड़ी चीज चलाई गई थी वो यह था कि टैलेंट नहीं है इसमें कुछ इसमें कुछ आप बहुत बड़ी चीज नहीं कर दे रहे तो बस चुटकी बजा देने आ लिकापने पंदरा सेकेंड वाली है या हमने कहा कि यहां बहुत आसानी से चीज हो जारी है इसमें आपने कोई महना जैसा है जो टैलेंट शब्दगार जो आर्थ है वो इसमें आपको नहीं लिख रहा है तो उन्होंने इस चीज को डिफेंड किया और उसके खिलाफ वीडियो बना नहां दीजे कि रोस्ट के ऊपर एक रियाक्शन हुआ और उस रियाक्शन के ऊपर एक रियाक्शन हो गया अब उस रियाक्शन के ऊपर एक जो सबसे बड़ा रियाक्शन आता है कैरी मिनाटी का कैरी मिनाटी उस पर एक बड़ी विडियो बनाते हैं और उसको काफी जादा उसमें भी वह रोस्ट करते हैं, बहुत अलदा पॉपिलर होती है वो वीडियो, योट्यूब के कही रिकॉर्ड्स तोड़ती है, और धीरे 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 आगे बढ़ रही होती है, पर किसी कारण वच्छ जो कि कोई कोई कारण हमने यहां पर नहीं अभी फ्रेम पॉइं होता यह है कि उस व्यक्ति के साथ जितनी कम्यूनिटीज हैं, माला यह गया है कि उस व्यक्ति के साथ जितनी कम्यूनिटीज हैं उसमें टिक टॉक के लिए खिलाफ जो वीडियो बनी उनके रोस्ट में जो वीडियो बनी उसको रिपोर्ट करके डाउन करवा दिया, अब हम इसके अपोजिशन में टिक टॉक एप को रिपोर्ट करेंगे टिक टॉक एप की रेटिंग घटाएंगे तो अब जो चीज रोस्टिंग से चली थी उस पहले उस व्यक्ति के आंदे से जिसने रोस्टिंग पर रियक्शन दिया उसने परसनली लिया और अपनी कम्यूनिटी के लिए एक आवाद उठाई वहाँ पर एक चीज हुई कि वहाँ पर रोस्टिंग के आड़ में अब आप हमारे चीजों को भी जज़ कर रहे हैं आप हमारा मलाक उड़ा रहे हैं और हम तो काम करते हैं लेकिन आपको दिखता लिए उस पर एक रियक्टिव वीडियो बनी और उस पर एक रियक्शन बना फिर उस पर एक रियक्शन बना उस पर सबसे बड़ा रियक्शन हुआ उस रियक्शन पर ये रियक्शन हुआ कि पूरी चेंड रियक्शन चले हैं उस रियक्शन पर ये रियक्शन हुआ कि वह वीडियो डाउन कर लिया आती है और सारे लोग जा कि भाईया आप अगर इस तरीके की वीडियो अगर बनाएंगे तो हम पूरी कम्यूल्टी को ले जाके वहाँ पर हम रिपोर्ट करेंगे और वीडियो को डाउन करवा देंगे यहां पे जो सबसे इपॉर्टेंट चीज है रिशाफाई ध्यान देना लिए कि एप उस एक वीडियो की वेज़े से रोस्टिंग सारी चल दे थी उस एक वीडियो की वेज़े से यह पूरी की पूरी जो चीज है वो एक सोशल मूवमेंट के टाइप की एक फॉर्मेशन ले और अब यह मूवमेंट बन जाता है कि आप जाके कैरी की वीडियो को रिवोड करिये या फिर आप जाके टिक टॉक की रिवोड करिये और रेटिंग करिये और अभी एक हफते से मैं उसकी रेटिंग को ट्रेस कर रहा हूं 4.8 से वो डिरेक्ट 1.2 पर आजाती है रेटिंग अब बस उस बात से प्रभावित हैं यह बस इस बात से प्रभावित है वह एक गेड़ चाल वे चलाए यह अपड़ी करने वाली जो चीज है कि एक चीज कैसे एक सूशल मूवमेंट का वह बहना कि इसमें कमेड़ी की वी फीलिंग भी हम लोग देख सकते हैं कि बिलकुल ज इस बारे में क्लैशिंग देखने को मिल जाती है जो कि रोस्टिंग से शुरू हुई और अब इंडिविजल और पर्सनल लड़ाई तरीकी की चीज बन चुकी है बिलकुल तो जैसा कि मुझे लगता है कि एक बहतरीन एनलेसिस कोई जो कि आदित आपने बताया मैं तेस तक मैं देख पा रहा हूँ कि एक अच्छी एनलेसिस है कि किस तरह से यूट्यूब और टिक टॉक के बीच और अगर मैं उसे एक राइवल्री कहूं तो शायद जादा नहीं होगा क्योंकि पिछले कुछ दिनों से शायद एक हकते से खासकर जितने भी यूट्यूबर्स थ करने लगा है और जो टिक टॉकर्स थे वो भी अलग अलग ताइप से स्ट्राइटिजी से हम इस तरीके से इनको नी चिलाएं हम अपने आप को प्रूफ करें सोसाइटी में कि यहां हम बेस्ट हैं कि इस गड़ाई यह वहां से चल करके यह बेस्ट पर आ लिए तो यहां प प्रूफ करता हूं कि वह अपने एक पर्सपेक्टिव के थूफ इन सारी चीज़ों को देखने की कुछ कुछ चीजों को देखने की कोशिश करें तो यहां पर एक बहुत इक चर्चित नाम आता है सुशॉल जी में मैक्स वेबर की राशनलिटी या राशनल थिंकिंग की बाद आती है तो कहीं न कहीं यह सारी चीज़े तारकिक्ता से कैसे रिलेट हैं इस बात को समझना चाहिए पहले तो हम यह देखें कि यह सारा कंटेंट का मटेरियल यह सारा यह तिक टॉक का अच्छा है कि यह अच्छा नहीं है तो alguien क्रिंज Awwww यह ऐसा कियों उसे क्रिंज का जारा है है तो जैसे कि हम यह देखते हैं कि रैशनलिटी की किनृ भाई कमी है या रैशनलीटी, YouTube पर तो हम मांते है कि रैशनलीटी है लेकर हम इस बात को मानने के तयार नहीं होते है कि ट Medicare बीरकर तो जो टिक्टॉकर्स हैं तो हम कैते हैं यह कैसी मुर्टाफोन बात कर रहे हैं यह क्या वीडियो बनाएंगे और इंके पस तो content ही नहीं है यह का content है भी तो cringe content रहे रैशनल है जो तार्किक की बात करें तो कही नहीं हम सब ही जानते हैं कि YouTube का content उड़ा सा जादा भी कंई खूरा राठेशनल है उसमें कमिया नहीं है उसमें भी कमिया है चुकि YouTube आपको एक वराइटी बीडिया है लग क्यों को करने को आप लोंके κα्या करने उसको आप समझाब 232 ते सकते हैं तो के संद्दि घृटि के देह सकते हैं कुपिन वेडियो देख सकते हैं मॉड् 15 seconds वीडियो बना रहे हैं और YouTube की वीडियो जैसा कि आप भी जानते आदेजिते हैं कि इतनी महनत लेती हैं बनाने पहले वीडियो के पुरा स्क्रिप्ट पर लिख लिखना पड़ता है तो यही चीज तो टीक्टॉकर्स भी कह रहे हैं वो थोड़ा से जादा time taking होगी, जादा qualitative होगी, क्योंकि उसको बनाने में समय जादा लगा है, और YouTube पर आपको कोई ऐसा filter app प्रवाइड नहीं कि तराया जाता है, जिससे की काले को बोरा कर दिया जाए, या आप कैसे भी बैठे होए हैं और आप अच्छे ही दिख रहे हैं, उसने आपको original camera से shoot करना है, बहुत जादा अगर आप resource हैं आपके पास, तो आप एक अच्छे camera से shoot करेंगे, फिर भी आपको अच्छी editing भी आनी चाहिए, तो यानि कि rationality का level जो है, वो YouTube में हमें जादा देखते हैं, as comparatively, as comparatively, तो TikTok पर वो चीज़े नहीं मिली, तो पहला ब मैं यहां पर बता हूँ कि जो guidelines की बाता थी, community guidelines की, वो आपको YouTube तो provide कराता है, लेकिन TikTok यह सी को YouTube guidelines नहीं है, खासकर जब मैं TikTok India की, चुकि मुझा पता है, TikTok India तो खासकर आपको ऐसी कोई guidelines नहीं देता, जिससे कि आपको ऐसा content मन डा लिए, या इस तरह की videos मन डा लिए, वो आ सोरी नहीं लगाएंगी, या दूसरे से बिना पूछे नहीं लगाएंगी, असी विछीक चीज आती है, और जो भी reviewers है वो इस बात से भली बाती परिचित है, आप कितने जादा legal restrictions में हमें काम करना पड़ता है, आप अगर किसी मर्जी के बिना, या बिना उसको credit दिये, उस काना लीजे, डियालॉक लीजे, तो कि TikTok को खुदी प्रवाइड कर रहा है, और वो 15 सिकेंड खा वीडियो और आपको कोई guidelines नहीं, आप उसमें कुछ भी रिखाएंगे, और कुछ भी acting करिये, किसी की copy भी करिये, एक ही content पे 10 लोग वीडियो और कोई बड़ी पात नहीं है, वहां पर सिर्फ एक ऐसा platform है कि आप कुछ काम कर सकते हैं, बहुत जल्दी आपने काम किया और एक बहतर काम, आपको लग रहा है कि हम कर रहे हैं, लेकिन नहीं कि उसके पीछे आपने महनत बहुत जादा नहीं करें, और नहीं आप इस तरह की guidelines के तहत बंदे हुए हैं, जो आप अगर कुछ ऐसा content डालते भी हैं, तो आपका content रिमूब कर दिया रहे हैं, जैसे कि आप अभी Kerry का नाम ले रहे हैं, तो उसने शायद थोड़ी सी abusing language use करी, मान के चलते हैं, ऐसा हुआ है, ऐसा है मान लेते हैं, और उसकी video डाउन करते हैं, लेकिन TikTok पे हम सभी, मैंने तो ख़र कभी TikTok पर आइडी नहीं बनाई, लेकिन कहीं न कहीं एक दूसरे तरीके से हम अगर देखें, तो जो content है, उस पर कहीं भी किसी भी तरह का copyright, किसी भी तरह का value वाला कोई मामला नहीं है, उसमें आप कुछ भी दिखाई है, और जैसा कि अभी 2-3 आप आप आदिते जानते हैं, कि 2-3 बड़े TikTokers जो कुछ इस तरह का काम का है, उनके account suspend किये हैं, क्योंकि उन्होंने वो guidance follow नहीं करी, तो एक तो यह point मुझे देखने को मिलता है, कि कहीं नगी rationality पूरी तरीके से खोती जा रहे है, TikTok के frame में खास कर, तो हम यह देखें कि हमारा समाज rational, rationality की त जो आदमी TikTok बना रहा है, वो उसे एक दो शालती इंसाल TikTok बनाया, या कुछ समय तक TikTok बनाया, और फिर उसे ऐसा लगा कि यह मुझे नहीं करना चाहिए, मुझे TikTok नहीं बनाना चाहिए, मुझे YouTube उपर चले जाना चाहिए, या TikTok से बढ़िया आपना talent YouTube पर दिखाना चाहता है और यही पर एक दूसरा एस्पेक्ट आप आदे चाहिए, कि जो YouTuber जो आपका YouTube पर वीडियो बना रहा है, उसे लगता है, मैं तो दिन रात महनत करता हूँ, content लिकता हूँ, और मेरी वीडियो पर तो views ही नहीं आते, बहुत बड़ी प्राब्लम है, और रीच नहीं होती, मैं और टिक-टॉक की तरफ जाना चाहता है, तो यह rationality से irrationality की तरफ, और rationality से irrationality की तरफ, और rationality से irrationality की तरफ, यह cycle चलता रहा है, यह मेरा तो इसके बाद एक circulation की बात कर रहा है, कि हाँ, ऐसा नहीं है कि जो rational party में है, वो irrational party में जी जाएगा, क्योंकि दोनों को अपने goals पूर बिल्द, यह वाला एक point हुआ, तो इसके बात एक वेबेरियल perspective हो गया है, मेरे critical विचारते है, मैं आप से जाना चाहते है, यह वेबर के चस्मे से, अगर अगर अनलाइज करें है, यह से अनुनलाइज करें है, यह मीन से अनुनलाइज करें है, तो आप इसको किस बात करें मेरा जो perspective था रिजह Bhai मेरा सबसे Major perspective था पूरी स्ट्राइट grassroots करेंगे specifiction कामा आए जो perspective था मेरा येgang promise जो है चीजिए legitimate कब हैं और कब नहीं हैं एक बारी चीज में देना चाता हूँ legitimation की भी बात है कि कोई चीज आप कर रहे हैं उसकी बैदता कितनी है, वो चीज मानने कितनी है, आप उससे कैसा संदेश देना चाह रहा है, मेरा यह मानना है यहाँ पे स्ट्रैटिफिकेशन में कि किसी चीज में आपने वो चीज जादा वैलिडेट हो जाती है, जादा एकसेटिबल हो जाती है, क्योंकि आपने उसमें ज ज intermediate कर रहा है जादा पैसे लगा है जादा ser his जादा आ हो सयइन्स काणी है जादा बिक है और जिसमें जातीज़ात कि राय है उतना जादा बैलेट कर रहा है फले ही आप उसमें जो मूंस जी सद देखें गार प्योश्ग बहुआ से गिंग से त Euch in नहीं नहीं होता है लेकिन अगर आप अप ही पांच चीज़े ले रहा हूँ यह नहीं नहीं है खोलीवड लिया टिक बॉल्यवड लिया ऐक यूटूब लिया और एक टिक- टॉक लिया आप इन चारों में उस कॉंटेंट को पाएंगे ही पाएंगे जिस चीज की मैं बात कर रहा हूं कि अरे यार यार यह नहीं इचा लगा है यार यह वाली चीज नहीं होनी चाहिए इन चारो प्लैटफॉर्म्स पे इन चारो सीन्स में आप इन चीजों को पाएंगे हर चीज में वो लोगों ने हमसे जादा कामने जाएंगे तो वहां पर वो चीज जाकी करना लेजिटमेट हो गया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया क्या दिखाया है अपने ठीक वही चीज जब आ जाती है बॉलिवूड में सेम छीजगों को अगर हम रेफ्लिवूड करने कोईश रहते हैं नहीं नहीं आर यहन्याया और बहुत विर स्टा बढ़िया के का अगर हम इसमें क्लास्थी जो सबल्स पैजान कर तो अगर आप देखें के हां एक स्टापेक्टिवड याँ यह वाली चीदे चलती है, अब Bollywood पे आते हैं, Bollywood भी अपनी तरीके से काम कर रहा है, चीदों को कर रहा है, चुकि इन सारी चीदों में वही content, वही entertainment, वही अपनी चीदों को present करने वाली चीदे आ रही हैं, तो यह common platform है जिसको हम compare कर सकते हैं, तो वहां से, अब Bollywood वाले सोच रहे हैं, हम इतना खर्चा करते हैं, script लिखते हैं, हम actors बुलवाते हैं, producers बुलवाते हैं, हमाई पास एक actress होती है, हर चीज के लिए stunt masters होते हैं, dance choreographers हैं, हम सारी चीज़े कर रहे हैं, और यह YouTubers क्या कर रहे हैं, अच्छा, अब यहां पे देख माल लेते हैं, nudity को मैं ले रहा हूँ, nudity Bollywood में आप halls में देख लेंगे, लेकिन अगर आप YouTube पे देखेंगे, तो वहां पे आपको copyright strike में लग सकता है, तो क्या कोई चीज इसलिए validate कर दी आती हैं, क्योंकि उसमें हम लोगों ने जादा खर्चा किया है, जादा investment किया है, जैसे मैं theory उठाना चाहूँगा, डेविस एंड मूरे की स्ट्राटिफिकेश की, हाँ किसी पद में जाने के लिए आपको कुछ खास योगिता चाहिए, उसके लिए कुछ खास investment चाहिए, तभी आपको कुछ खास rewards प्राप्त होंगे, तो अब ये बॉलिवड वाले देख ये कैसे बना रहे वीडियो, हम लोग तो अलग अलग अक्टर्स को लेते हैं, गाना लिखने वाला है, म्यूजिक कंपोस करने वाला है, एक स्क्रिप्ट लिखेगा, एक डायलॉग लिखेगा, और यहां पर तो ये आदमी सारे काम करे देगा, ये तो गलत बात है, ये कैसे बना लिखेगा, तो इस तरीके से देख रहा है, फिर यहां पर यूट्यूब वाले के पास आते हैं, यूट्यूब वाला बताता है, हमने ट्राइपॉड लिया है, हमने स्क्रिप्ट लिखी है, हमने अपना, मैं खुद ही ये वाली चीज़े करता हूँ, मुझे एडिटिं यूट्यूब से जादा खर्च किया है, जादा काम किया है, जादा स्किल प्राप्त करने में लगने वाला समय मैंने प्राप्त किया है, और इस वाली चीज़े जब मैं करूंगा, तो वह जादा वैलिडेट मैं जाती है, मेरा पूरा का पूरा प्रिश नहीं है, कि कोई भी चीज लेजेटिमेट कम हो जाती है, क्या हम उसमें जादा इन्वेस्ट कर देते हैं, तब हो जाती है, और इस पूरी चीजों में, अगर आप इस ट्रैटास देखें, चुकि अभी आप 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 ने दो चीजों को ले लिया यहां पर, यूट्यू पर से स्टिक टॉप, इसी तरीके से अभी कुछ माईने पहले एक जो डिबेट आई थी, वो आई थी, टी स्रीज वर्सेज प्यूडीपाई की आई थी, वो भी वहात तर्वाय राल नहीं थी, यह वाली थी, अब अगर आप देखें, तो आपने अपनी भावनाओं को अटेच कर लिया है टी स्र जो कि आभी के कंटेंट पे कॉपी राइट मार देता है, आपकी कंट्री को तो रिप्रेज़ कर रहा है, अच्छल में वो क्या था और क्या होगया, सली जामदार की वीडियो में भी आम्ड़ों ने जो गाना देखा था उसमें यह वाली बारेम बात हुई थी, लेकिन अभ और हम लेज़्टiमेंट चीज़ करहे हैं, हम चीज़ जधा वैलिडियेट है, चुकि हमने इतनी सारी तामजाम उसमें इंवेस्टमेंट इतने कर दी हैं, हर तरीके के इंव्षुमेंट, आपकी अनरजी की ए पैसे की होगे, इसकेल की, दिमाग की भी हो गई, टैलेंट कि भी हो गई रिफाइनमेंट की भी हो गई एक्सपिरेंस की भी हर तरीकिस इंवेस्मेंट तो क्या वो चीज ज्यादा वैलिडेट बन जाती है और यह स्टेटाज अब कहां तक कि स्टेटाज में बटेगा अब आने वाले समय में कोई और चीज बन जाएगी जो कि टिक टॉ को डिलेक्ट कर रही होगे तो आप टिक टॉक वर्सस दैट एक्स बन जाएगा तो यह चीज जे कहां जाएंगी इसके बादे में में सोचना चाहिए यह बहुत अच्छा परस्पेक्टियों बता है क्योंकि कई चीजों को सिर्फ वैलिडेट इसलिए कर देना है क्योंकि उ अगर्स्ट कांट की बात करें वो कहते है कि तीन स्टेजेज में सुसाइटी का एवालुवेशन हुआ तो वो तीन स्टेजेज में जो सबसे लास्स स्टेज है या पत्यक्षवादी इसको पॉजिटिविस्टिक स्टेज हो लें तो यह सारी चीजे जब हम होलिगूड की ब में बीच में अफृता वी पर ही मान लेने तो जो चीजे क्या अमेरिका में दिखाई जा ली है या जो चीजे क्या किसी इतले सारांता के सात स्म check ने हम उसे मान लेगे, जैसे कि जो हमारी सोसाइटी है, वो पुरी तरीके से वैने ओरेंट है, पुरी तरीके से भावनात्मक जुड़ाओं उसमें जादा देखने को लिए और राश्नाइटी वाली जो तर्म है उसको अपनी रूम उता है, जी और परश्चिम मेरता है, जादा तो इंडियन सोसाइटी तो कहीं हैं कहीं बेर दूसरे स्टेज पर ही एए, अभी तो भी तो बात कर रहे है उसी प्रेंवर्वर्क की उसमाने के उपटार ऑगा इन चीज को लेक्रेंटि अपला पर्सक्टिव जैसे कि वह हुआत ही फेमस रहे और पर्सक्टिव है तो है हम इसमें कि आदमी जो होता था वो औरत का रोल प्ले करता था तो वहाँ पर वो चीज एक्सकेबल थी वाहाँ पर जो आपने करा पता है और किसी भी तरह की जागरण में हम जाते थे और किसी भी तरह की रेलेजियस का रोल में जाते थे तो वहाँ पर हम देखते हैं कि इस आधमी ने यह आरत का रोल प्ले कियां कि cupcake का रोल प्ले किया है इस गADE आई में पिक्कॉक में के रोल प्ले किया है यह अब जू करेक्टर थे ऊसके ऊवह एक female character की voice निकालना जाते थे धे उससे प्लेकरते थे तो कहीं नियुक हैं यह सारी चीज़े पी जेंडर स्टैटिफिकेशन को भी जन्म दे रही हैं कहीं नियुक हैं एक जेंडर जो था मारा जो पहले सोचल भी चान्सक्ट होता तो वह क्या चीज़े गूर सुसाइटी में तो है, पहले से कोई नई बात दोंड़ है तो जो अब हला मचा कि कई सारे मैं देख रहा था एक दिन सी यूट्यूब चनल पर तो वो टिक्टॉकर्स के लिए बहुत ही मतलब उस शब्द बोलना शायद सही भी नहीं दाएगा जो कि हम लोग इस प्लेटपॉम से हैं लहां पर यह शब्द शायद कुछ इतना हो तो वो बहुत ही अपमाल जनक शब्दों का प्रयोग यह जिसे ट्रांसजेंडर जो होते हैं उन शब्दों का प्रयोग कर रहे थे तो कही न कहीं कि हम यहां पर उस कम्यूनिटी के लिए एक उसको अपमानित नहीं कर रहे हैं तो रोज किसको करना है और रोज कर किसको रहे हैं क्य तो इसमें कोई नई चीज हमें नहीं देखने हैं, गाहों में लड़का लड़की बनके आपके पर्वों में डांस करते हैं, पेल्बूर कई साले एसे और एकसेप्टबल है वो तो इन बड़े करेक्टर का रोल प्ले करता है, जहसी कि ना नहीं बन जाता है, तो उसको भाई रे भाई उसने बहुत अच्छा रोल टेगा, वाह वाह वाली चीज आती है, लेकिन जब वही चीजें हम टिक्टॉक पर देखते हैं, जबकि एक लड़के में लड़की में अच्छा रे भाई ये तो ट्रांसजेंडर है, ऐसा कैसे कर दिया, ऐसा कैसे दिखा दिया, तो ये चीज एक हो गई, और ये कमेंट वागा जो सिक्षन था, आप जनरली कोई भी कमेंट देखेंगे, तो उसमें यही सारे शर्द आपको देखने को मेंगे, आप जब भी स्क कर दिया, तो इस तर ऐसे अप्मान जलक शब्द क्या उनके लिए नहीं है, क्या हमें ऐसे शब्दों का प्रियोग करना चाहिए, तो इस बारे में भी थुड़ा सा सोचने की जरूत है, और इससे क्या हो रहा है, इससे हम उन्हें इन्हुमें कर रहे हैं, कहीं नहीं नीचा दिखा रहे हैं, कि तुम नीचे हो हमसे, क्योंकि तुम ट्रांजेंडर हो, क्योंकि तुम्हारे अंदर मेल और फीमेल दोनों की करेक्टर बिद्यमान है, और जबकि अगर आप देखें, तो अपनी औरिजिनल आइडेंटिटी से तो दूर नहीं जाता है, तो तो रोल बें जाते हैं, क्या वो ट्रांजेंडर तो नहीं बन जाते हैं, हाँ बस वो एक रोल प्ले कर रहे हैं, यहां पर गॉफ्मेंट को भी एक बार याद कर लिना जबरी होगा, और अगर वो नहीं कर रहे हैं, तो रोल डिस्टेंस आ रहा है, वो फिर वहां पर भूमी कादूरी आ दूनों तरीके से वह फस रहा है, तो मेरा पॉइंट एक तो यह था, कि जो हम लोग ट्रांसजेंडर या गे कहकर कि हुन्हें अपानित कर रहे हैं, तो फिर बिलपूर कर रहे हैं, मेरे हसाब से, वो पूरी उस क्म्यूनिटी के खिलाफ, पूरी उस समुदाय के खिलाफ है जो कि उस कम्मुनिटी चाहता है, दूसरा पॉइंट यहां पर मैं यह रखना चाहूँगा कि आज भी हम लोग बात करें अपने घरों में जो ट्रडिशनल फैमिली चाहता है, मुझे लगता है जादा अतर फैमिली का प्रतिशक वही है तो वहां पर हम लोग मुवी देखना और इस तरह के कंटेंट देखना तो बहुत दूर की बात है, हम इस तरह के अदवर्टीजमेंट भी नहीं देख पाते हैं मैं विक्तिगत रूप से जिस परिवारा से आता हूँ या आप या फिर बाकी लोग हमारे जो दर्शक हैं इतना जदा इतना जदा परशान हो जाते हैं इतना जदा हुआ है हम प्रिशक के बैटिस्ता जो जाते हैं अख नई उसमेलेंट हो जाते हैं बच्चे थे और वो इस तरह का कंटेंट था कि बताना भी सही नहीं हुआ और इसी से फिर समाज में कही सारी बुराईयां जनम देती हैं क्योंकि हम ओपेंडनेस जो चीज आई ना कि ओपेंडन होना है तो कही ना कही इस ओपेंडनेस ने जो टैबू हुआ करते थे जो निश्यद माने जाते थे थे भाई माबाब के सामने ऐसे बात नहीं कही गए जो कि क्या करना है और क्या नहीं करना है वो चीज पुरी तरह के से खाना और ख़जाना और उसके लिए एक शबद और पुराने में चलता था कि यह तीन चीज़ें ऐसी हैं जिन्हें छिपा के रखना चाहिए तो उन्हें प्रदर्शल्म की चीज़ें नहीं हैं हाला की राइशनल होना बहुत अच्छी बात है लेकिन कुछ चीज़ों के लिए जो टैबू सुसाइटी ने बनाय हुए हैं उनका मुझे लगता है हमें खास को वाइटलाइन को वाइलेट करते हैं पर वो हटते नहीं है लेकिन एक चीज़ेस में यह भी देखे हैं कम से कम यूट्यूब पर जब हम कोई वीडियो अप्लोड करते हैं तो यह तो एटलिस की पूछता है कि इस वीडियो में अडल्ट्स के लिए अलाउ है या बच्चो के लिए लिए है तिक टॉक की वीडियो एटलाइन नहीं है तो तो पर अचानक से यह चीज दिख जाएगी जो आप देखना ही नहीं चाहते हैं अगेले भले देख ले ठाकि साथ में तो आप नहीं देखना चाहते हैं और वो चीज़ बच्चे भी देखना है और फिर वो मापाप से पूछते हैं कि ऐसा क्या है यह तो फिर उन्हें बता चल जाता है मैंने देखे कही सारे वीडियो कमेंट में आये और मुझे के दोस्तों ने बेज़े कि या यह यह क्या है तो मैंने गया यह यह तो वाकरी में मतलब जिन चीजों के बारे में बात करने से कदराते थे बात करने से डगते थे तो टैबुस थे डोंट्स वाली चीज invasion यह नब वो टैबुस ळटके या रहा हाँ ठीक है बात करने में क्या जाता है बात कर लेते हैं और उसी के चलते हैं रो दूसे हमारी एक open society के तरफ बड़ी दिस्से किया, कई सारी problems भी हमें देखने को मिली कि हाँ हमें पहले इन चीदों को छुपा के रखना होता था हमें इन सब चीदों के बारे में बात नहीं करनी है सोसाइटी को बचाने के लिए इस तरीके से लेकिन जैसे हमने उन पर खुले तरीके से बात करना शुरू कर दिया वो चीज़े कुछ पर कुछ ऐसा डिरेक्शन लेती चलिए जो कि समाज को फाइदा देने के लियास से तो शुरू ही थी पर एंड में जाकि वो लुक्सान दे लेने लगे हैं और सबसे बड़ी जो चीज रही आती हैं पर मॉरालिटी डिकलाइन की सोसाइटी उसे देख भी रहा है कंज्यूम भी कर रहा है लेकिन वहां पर ओडियंस में किसी भी तरीके से उसको अब्यक्शन नहीं किया तो हमें देखना होगा कि क्या हमारे कॉंशेस किसी चीज के प्रती इतने कॉंशेस नहीं कि क्या नहीं देखना है उसके लिए हम अपनी तरफ से अपनी जो वाइस है रिपोर्ट वाजी उसको उठापा है क्या उसके लिए भी आपको प्रोग करना पड़ेगा कि देखो भईया तुमाहे साथ यह चीजे नहीं होनी चाहि है या इस तरीके से इनन चीदों को प्रमोट किया जा रहा है और वो चीजे इससे पहले नहीं थी अभी अचानक से तुमे रिपोर्ट करना है उसके पढ़े आप बहुए रहते हैं कहीं अब कहीं नगी हम सभी जानते हैं कि अगर देखते लिए तो प्रवी उसका आसे है कि आप जो बैन करवाएंगे वो तो हमें जवर्द देखिना है, जिस भी हम तरीके से देखें, उसको हम दस और तरीके के इन्वैलिड आप्शन के तुरू हम उन चीजों को देखने और पंडे की कोशिश करें, जो चीज आपने बैन करी है, कि नहीं करना है, तो हम पहले नहीं समुदाय को वो चीज नहीं होनी चीज, मुझे ऐसा लगता है, बिल्कुल, बिल्कुल, तीसरा रिश्य भाइज उसके बाद जो मैं परस्पेक्टिव लेना चाहूंगा,